एक से दो साल के बच्चे लगभग सब कुछ खा सकते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स, विटामिन्स और मिनरल युक्त खाना। इसका मतलब है कि इस समय बच्चे के पाँच छः दांत भी निकल आते हैं और हम बच्चों को खाना अच्छे से मैश करके और थोड़ा वाटरी खाना, मतलब उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होगी ताकि उनको चू करने में और निगलने में प्रॉब्लम ना हो, वो सब कुछ खा सकते हैं। जैसे आप उनका एक ब्रेकफास्ट बनाइए, एक लंच बनाइए और एक डिनर बनाइए। बीच बीच में दूध तो हो ही जाता है, बट खाने में आप सुबह सुबह उनको ओट्स खिला सकते हैं, फ्रूट्स खिला सकते हैं मैश करके, जैसे केला मैश करके खिला सकते हैं, जैसे एप्पल स्टू करके खिला सकते हैं, और दूसरे और भी दलिया, सूजी, इस तरह के जो भी ग्रेन्स हैं आप बना के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में बदल बदल के, ताकि बच्चा बोर ना हो जाए, आप उनको खिला सकते हैं। जो दोपहर का खाना होता है सबसे अच्छा होता है अगर आप एक खिचड़ी खिलाएं उनको, मूंग दाल चावल की खिचड़ी बनाइए, उसमें थोड़ा सा जीरा, आधा चम्मच घी डाल के अच्छे से टेस्टी बना के उनको दे सकते हैं। और रोटी का चूरा दाल के साथ भी दे सकते हैं और आ, सब कुछ दे सकते हैं, ऐसे कोई एज सच कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। और बच्चा अगर नॉन वेजिटेरियन खाना खा रहा हो तो अंडा भी बॉईल करके दे सकते हैं, चिकन के simple preparations like chicken soup वगैरह भी दे सकते हैं। और डिनर में भी इसी तरह जो भी बच्चा खाना चाहे, जैसे ओट्स है, खिचड़ी है, सब कुछ आप खिला सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। सिर्फ दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि बच्चे को बाहर का खाना मत खिलाइए, बच्चों को फास्ट फूड न खिलाइए जैसे पिज़्ज़ा हो गया, और बच्चों को पैकेटेड नमकीन्स और बहुत हाई शुगर के मात्रा वाले बिस्किट्स हैं जिनमें बहुत ज़्यादा मीठापन है, वो भी न खिलाइए, क्योंकि उससे भी बच्चे बीमार हो जाते हैं।